हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तब तो में पता चलेगा कि में किस टेंशन से गुजर रही है भाई मैं तो कपसे इंतिजार कर रहा हूं कि कोई प्रेम दिवानी आएगी और मुझसे कही कि राजीव अएलब यज़ अवरे तब अज़ाएगा एंट वह इंचली है सब तुम्हारे साथ होगा न तब पता चलेगा तुम्हें तुम्हें एक फेमस और खुबसुआजरत मॉडर तो थेमस होने कि कुष्टो कीमत तुम्हें चोखानी पड़गी न बास कर राजीव आज काम्या का बर्दे है, at least आज की दिन तो मत लड़ो and रिलाक्स काम्या, पिछले चौपिस घंटों से उस दिवाने आशिक ने तुम्हारा पीछा नहीं किया यह बात तो है and ignore him, तुम उसकी तरफ ध्यान नहीं दोगी, तो वो अपने आप किसी और की तलाश में निकल जाए अचल, हम सब ना तुझे घर के अंदर तक छोड़ के आते हैं हाँ, चलो बिंदो, अचल, यह बिंदो यह नहीं हो सकता मुसा अशिक ने, इसकी नौक राने बिंदो को मार डाला विकी, हम सबसे पहले बिंदो की लाश को नीचे उतारना होगा हमें इसकी लाश को हाथ नहीं लगाना चाहिए हमें सी आईडे को बुलाना चाहिए पहले देख तो लो, शायद जिन्दा हो अभी भी हाँ इसका शेरीर तक थेंडा मढ़ चुका है कुछ बें हो विकी, हमें बिंदो की बॉडिको नीचे उतारना होगा केकी, तुम वो, वो, वो सेटी लेकराओ, जाव जल्दी हमें उपर जाता हूँ, रस्चे खूलता हूँ, तुम नीचे सेपक्काणा दो, जो. नोरो. पकड़णाँ, विक्की. विक्की, पकड़णाँ. हमें इसकी लाश को हाथ में लगाना चाहिए था, हमें CID को बुलाना चाहिए था, पर अगर CID को बुलाएंगे तो, वो आदमी गुस्ते में कहीं कामिया को भी, तो क्या करें, हाथ पे हाथ लगे बैठ रहें, तो क्या कर सकते हैं हम, रुको, मुझे सोचने दो गिफ्ट बोक्स, उसमें क्या है, लेटर, कामिया उस आदमी ने तुम्हारे लिए और एक लेटर भेजा है, एक और चिठी, अखिर माद चाहता क्या है मुझसे, चाहता क्या है मुझसे, लिखा क्या है चिठी में, लिखा है कि जननन की बहुत बहुत बढ़ाई हो कामिया, ये बिंदू की लाश नहीं तुम्हारे जननन का तोफा है, बिंदू तुम्हारी नौकरानी थी, मगर ठीक से तुम्हारा खयाल नहीं रख रही थी, इसी की सदा मिली है उसे, कोई बात नहीं, तुम दूसरी नौक बहुत मुझे तो लगता है आम सब को छोड़ कर बहुत दूर चले जाना चाहिए कही दूर नहीं, वह बहुत चालाग है, हम जहाएंगे वह बहुत जाएगा, जाहें हम कितने भी दूर क्यू नचले जाएंगा, उससे बचने का एकी तरीका जिए उससे बचने का एक ही तरीका, कि मैं अपने अपको मार दूँ करेंगे क्या करेंगे क्या वहमें सोचना पड़ेगा मेडम आप सिक्योर्टी की टेंशन मत लीजिए इस सोसाइटी में सिक्योर्टी के पूरे बंदबस्ते हैं मार कैमरा लगा है इंटर कॉम है चॉब इस घंटे पहरा रहता है आपको टेंशन लेने कोई ज़रूरत नहीं तो ठीक है आप एक काम कीजिएगा कला आप हमें एक्ज एक लड़का रहता है लीजिए नाम लियाओ आजिए आई मैं आप लोगों के इंट्रडूस करा ज़िए आई अरे इशान भाई आई और इशान कैसे मैं ठीक हूँ आप कैसे मैं ठीक हूँ यह आपकी नई पडोसी है कामिया जी इस प्लैट में रहने के लिए लिए मैंने आपको पहले कही देखा हैं ओमाई गॉड़ आप तो वही मशूर मोडल कामिया कॉमार हैं जी हाँ आपने बिल्कुल सही पहचाना एक कान्ट एल्यू मुझे आपके एड्स बहुत पसंद है इस्पेशली वह वह चौकलेट वाला उसमें आपकी जो स्माइल है ना वाहो तेहां कोई रहता है या या, अप्विस बहुत प्रॉसा है इस में आपके एल्साइब प्रेंडली हो जाती है नो नो, इस वोखेशली प्लेजर इस वाल माइन आपके है और उसमें पार आपके उसमें फोन? इसका फोन है उसी का फोन है फोन मत ठाना उसका फोन मत ठाना उसका प्लीज पता तो चले फोन तो साइट पर रग दे रग दे तो कहना का ज़ा है नहीं पोल रहे हुना फोन मत ठाना प्लीज कामने मेरी बात तो सुनो तो जाका रही है कामने तुम कहा जा रहे हुए श्ष्ष्ष्ष्ट मैंने का तुमें अंदर आतुप मैं गार्डन की तरफ कड़ा हूँ हाई आप आए बहार आए आखे तरस गई थी तुम्हें देखने के लिए तुमा कर चाहते क्या हो मेरा पीछा क्यों छोडते एक शर्थ पर क्या तुम अ बहल नवार मेरी बाट सुनों वां जा रहुए तुम्हे Casey्शा श्रॉज कूरब हो फिए नीटा हम अफ मेरे साथ चली कर जो आपने राकि एल्पल्टार मेरे तुम्हे अब्सक्तर की या आईं की अंतरु परिस कामिया का भीजा रहा दूगा अरे यार कोई तो बच्छा और उसको वाच्वेल कामिया मैंने तुम्हें अकेले अनिकली कहा था तुम इन सब कुमी साथ लियाई वेरी पैड ए यह गण नीचे कर दो तुम बचके नहीं जा सकतो मैं तुमसे कह रहा हूँ हे रो मुझसे पंग पाँ जाथ यहार है बचस्तिकिज यहार दो था घब नेकर जाता धए राक्तिक वीजू है डोट यहिऊ почन्क सब आच्छू है अगर तुम नहीं होते तो ना जाने वहाज़िज आपाता दूरऊं आने कर सकता इमने कामिया को बिला लिया है वहाट यह क्या किया तुम ले C.I.D. को बुलाने की क्या जरूरत थी? C.I.D. को बुलाने की कैसे जरूरत नहीं थी, कामया? तुम्हारी उपर अटेक हुआ था. तुम्हारी जान जानने वाली थी. अरे, C.I.D. को तो बुलाना ही था ना? हाँ, कामया. इशान लिकुल ठेक कह रहा है. तुम्हारे साथ इतने महेनों से ये सब हो रहा है. तुम्हे तो पहले ही C.I.D. को बॉल देना चाहिए था. पुझे C.I.D. की कोई जरूरत नहीं. तुम प्लीस उन्हें फोन करके यहां आने से मना कर दू. अब तो बहुत देर हो चुकी है. आप लोग मेरे घर के अंदर केसे आए? आपके घर का दर्वाजा खुला था? आगे? Sir, ऐसा कोई सीरिस इश्यू नहीं है. आप लोगों का टाइम बहुत कीमती है. आप लोगों के पास तो और भी इंपॉर्टन केसी होंगे ना? कौन सा केस इंपॉर्टन है और कौन सा केस इंपॉर्टन नहीं, यह हम डिसाइड करते है. वैसे, कामिया जी, किसने अमला किया था अपके उपर? है कोई आशिक दिवाना, पिछले दो महिनों से वो मेरा पीछा कर रहा है. दिवाना अशिक आपका, और आपकी जान लेना चाहता है. सर, अगर मैं टाइम पर नहीं पोस्ता ना, तो उसने कामिया को इस गन से मारी दिया होता. इस गन से? अच्छा. वैसे तुम? मैं युशान हो, सर. मैंने ही अपको फोन किया था. तुमने तो इस आदमे को देखा भी होगा? सर, उसका हुलिया बहुती अजीब सा था. सर पे टोपी थी और उसने चश्मा पेना हुआ था. और हाँ, सर, उसके दाड़ी मूच भी थी. सर, लगता ही आदमे हुलिया बदल के आया था? हाँ, सर, पो बहुत चालाख है और खतरनाग भी. वो, वो कुछ भी कर सकता है, कुछ भी. कौन हो सकता है? तुमे शक है किसी पर? नहीं, वैसे मेरे कोई दुश्मन भी नहीं है. पता नहीं क्यों मेरे हाथ दो कर पीछे पढ़ा है वो? नहीं कामे अतरा, सूचो, अबने दिमाग पर जोर डाग हो. हो सकता है कोई प्रोड्यूसर हो, कोई अक्टर हो, या कोई फैंग भी हो सकता है? नहीं सर, मैंने हमेशा अच्छे लोगों के साथ काम किया है. यह तो कोई और ही है, यह मुझे फोन करके धंकी भी देता है. फोन भी करता है, मतलब उसका नंबर है तुमारे पास? नहीं, वो मुझे प्राइवेट नंबर से फोन करता है. प्राइवेट नंबर तो आसान इसे मिलता नहीं, प्राइवेट नंबर है मतलब कोई बड़ा अदमी होगा, कद क्या है उसकी, पांच देस ये पांच ग्यारा होगी, हट्टा कट्टा था और उसका रंग भी गुरा था, करिकाम्या इक बात समझ में ने आ रही है, अगर वो पिछले दो महिनों से तुमें परिशान कर रहा था, तो पिर तुमें आज जरूरत पड़ी हमें बताने की, आप तो जानते है कि मैं एक मॉडल हूँ, अगर ये बात प्रेस को पता चल जाती तो, तो इसका सीधा से मेरे करियर पर पढ़ता, ये बात है या फिर कोई और अगर शुपारी हो हमसे, बताओ क्या बात है, अज ही कामय पर हमला हुए और आप से लेता हम पूछ रहे है कि सचा ही क्या है? आइशा, हमें सच पता देना चाहिए, शुपरो, बताओ कामया, शुपरो, बताओ कामया, शुपरो, पाइस फेब्रॉरी को, जब मैं और मेरे दोस्त, मेरी बादे पादे सेलिब्रेट करके मेरे पुराने घर वापस लॉट रहे थे तब, अब क्या हुआ, तब हमने देख पाइस तारीक को, और यह तुम हमें आज बता रही हो, सर वो, उसने हमें धंकी दी थी, कि अगर हमने किसी को कुछ भी कहा, तो वो हम सब को मार देगा, उसकी लाश का है, पुलाश, कहा है लाश, पुलाश हमने छुपा दी, सर, वाट, सौरी सर, सर, हमसे गल्गते हो गई, तो यह पता है कितना बड़ा गुना किया तुमने, तुनको प्योरो ली चलो, और कामिया के साथ जितने भी दोस्ते उस इन पार्टी में, सब को प्योरो पुला, जिंदगी का सब से बड़ा गुना किया तुम लोगोंने, एक लाश को चुपा कर खुनी की मदद किये तुम तर गे थे, तुम सब ने मिलके बिंदू को ऊपर पुँचा है, नहीं सर, हम बिंदू का खुन क्यो करेंगे, हम तो वैसे भी उस आदमे से डरे हुए थे, जो मेरे पीछे पड़ा है, उस उस आदमे की गन भी आपको दी ना, इशान ने, सर, कामिया के पुराने गर में से जो तुम की बड़े लेटर्स मिले है, उसमें जो लिखावट है, वो इन में से किसी की नहीं है, सर, अब तो आपको यकिन हो गया होगा सर, के हम लोग बेकसूर है, अभी नहीं, समझे, वेक सारी चुठियां पुरान सिक लैब में भेज़ दो, डॉक्टर साहूंके के पास सर, आप जी, थैंक्यू वेरी मच्च, आप जा सकते है, सर, यह गन जो इचान ने उठाई थी, यह सेवियो की गन है, सर, मगर यह गन दो साल पहले, सेवियो ने किसी को बेच दी, इन दो सालों में यह गन किस को बेची गई, इसका कोई रेकॉर्ड नहीं है, तो इसका तो उसे यह भी पता होगा कि अब यह केस हम लोग हैंडल कर रहे हैं, बजरूर तुम से मिलने की कोशिश करेगा कामियाँ, अब तक तो तक तो उसे पता चल गया होगा कि, क्या हम लोगों ने C.R.E. को बुला लिया है, उसकी हरकतों से तो लगता है कि उसके दिमागी हालत कुछ ठीक नहीं है, कुछ जरूर करेगा वो? हाँ, वो पागल है, पूरी तरह से पागल है, बस एक बर वो पकड़ा जाए हम लोगों ने ऐसे पागल दिवानों का इलाज बहुत अच्छी तरह से किया है काम्या, पागल हो गई हो क्या? यह दूद है, जूस नहीं क्या है, पता नहीं, इस सब के वज़े से मैं किसी चीज़ पर कॉंसेंट्रेटिया नहीं कर पा रही हूँ काम्या, तुम दूद में पीती क्या? काम्या को दूद से अलरजी है, दूद उसके लिए जहर है उसी का फोन है, काम्या, टरूँ मातू, पुनटा हेलो गुद मॉर्निंग, सुछार्ट मैंने सुनाए कि तुम अपनी शूटिंग पर फिर से जाना शुरू करने वाली हूँ हम, वेरी गुड कबसे? तुमें क्या लगा? कि मैं तुम से डर कर घर पर छुपकर बैठूँगी? हा? सी आइडी को नहीं बुलाना चाहिए था तुमें अब इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी तुमें विल्डन कामया, तुमने बहुत बाहदूरी से काम किया है बाहदूरी? यह बेवकूफी, यह तो बात में पता चलेगा आइशा, कामया ने जो कुछ भी किया, बिल्कुल ठीक किया है ऐसे मुझरिमों के साथ ऐसा ही सुलूग करना चाहिए यह लो मेरी गन कामया, वैसे तो तुम्हे इस गन की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इससे पहले कि वो तुम्हारा कुछ पिकाड सके हम लोग उसे पकड़ लेंगे और अगर उसे तुम्हे मारने की कोशिश की तो तुम बुली मार देना उसे ओके रेड़ी, माइंड बले रेड़ी? तुम्हार, कामया, सर्फ, सारे, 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 कामया, विचू रिलेक्स रहने का तोड़ा आमको अच्छा चोट देने का अरुपिं ग्रेट, क्रेट, लेकर तोड़ा हार्ड है, आपने को सौट मांगते आप तोड़ा सौटी को माइगा, है? एक मिर्ट, एक मिर्ट, सारे, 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 लोग अपने हैं, बार का कोई भी भी है, सारे, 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 सा श्रसाज मेरा अखरी दिन पहले तो इस चीज को प्रे दिमाग से निकाल दो हम लोग है ना यहाँ पर सिफ अपनी गंतेया रखना ओके, बेरेगोड, बेरेगोड, माइंड ब्लिंग, माइंड ब्लिंग मुझे ब्रेक चाहिए ओ, ब्रेक, ब्रेक, ओके, आपका ब्रेक, ब्रेक, ब्रेक परदादा, मुझे जूस चाहिए जी मेडम, आपका तड़ा सोलो पोटो नूँ क्या? सूपा मेम साब दूद मने तो जूस लाले काम्या, पागल हो गई हो क्या? काम्या को दूद से अलेजी है दूद उसके लिए जहर है तू? काम्या अपनी काम्या निकालो कॉ तू मारेगी मुझे? तूड़ दे इसे, ने तो गोली मार दूँगा उससे पहले मेरी गोली इसका भेजाओडाईगी तू दालोग मारा बद कर गंडीचे लग मैं डायलोग नी मार रहा हूँ अपनी अपनी गंडीचे अख़वणा गोली मार दूँगा इसे नाइट भेजाओड़ादूगा गंडीचे ओके छोड़ो मुझे गंडीचे क्या में बढ़ा मेने छोड़ो अटो से अटो हागी से कुछ नहीं समझना है मुझे आज तो यह गई अगिलेचे गंडीचे चोड़ो गंड़ो गोली मार दूँगा यसे गंडीचे करो गोली मार्दूगा तुझे छोड़ड़ेंगी गल्ती रहिए आज मैं गंडीचे तुनो बात बात पान जाओ अगर तुमने काम्या को गोली मारी तो तुम्हें फासी के फंदे से कोई नहीं पचा सकता मैं तुम्हारे फासी के फंदे से नहीं डरता बात कल्ती कर रहे हो, बात संजो तुम यहां से जिंदा नहीं जा सकते, समझे कुछ नहीं समझना है मुझे, आज तो यह कई आईये, सिर. लाज का पोस्टमोडम तो नहीं किया ना? बिल्कुल नी, सर. हम जानते तें इसी आईडी का मामला है. इसलिए हमने पोस्टमोडम नहीं किया. यह देखिए, सर. इसकी जेब में से कुछ मिला है? वालेट और मोबाइल मिला था. सुनो, वो जो में वालेट और मोबाइल मिला था, वो लेकर आना. ठीक है, सर. सर, यह लीजिए, सर. जम क्या बलता है? इस वालेट में बॉत सारे पैसे और एक क्रेडिट काट है. ट्राइविंग नाइसेंस भी है? लाम था इसका शुभांकर. शुभांकर. इसने अपने मोबाइल फोन से कहीं सारे फोन किये, मगर एक भी फोन कामिया तो नहीं किये. क्योंकि कामिया को यह किसी और नंबर से फोन करता था. प्राइविट नंबर से. ठीक है? नकली मूच और यह नकली दड़ी? और तो और इसने अपने बाल भी सफित किये. तो यह है असली चेहरा शुभांकर का. पता लगाते हैं कि शुभांकर था कॉन और इसका बैक्राउंड क्या था? और इसकी मौत एक एक्सिडेंट थी और फिर सोची समझी साचेश. अई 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 क्यों है? सर हमें यह क्यों बलाया? शुभांकर ने तुमारे बैंक में अकॉन फोले है? सर मैं सिर्फ हाँ कहूँगा उसके लावा कुछ ने. हम अपने क्लाइंट्स की इंफोर्मेशन नहीं दे सकते. बताना पड़ेगा, बहुत सीरियस मामला आई है. सर उसके लिए आपको कोट से ओर्डर लाना पड़ेगा. सर्चिन, इनकी घर में फोन करके बताओ कि ये रात को घर नहीं लॉटेंगे. इसका मतलब अब मुझे यहां बंद रखेंगे? हाँ यही पर, बजाग लगा के रखाएक है. खून का मामला ये, खून का. और खून से बढ़कर एक ही गुना हो सकता है. खूनी को पकड़ने में मदद नहीं करना, ज़ तुम कर रहे हो. पताओ, शुभांकर ने कितने अकाउंट खोले हैं तुमारे बैंक में? तो अकाउंट खूआजे हैं. तो अकाउंट? हाँ, एक उसके अपने नाम से और उसकी कंपनी के नाम से. और? नहीं सर, और तो कोई अकाउंट नहीं था. और किसी लड़की के नाम पर अकाउंट खोल के रखा हैं? नहीं सर. तुम शुभांकर की कंपनी में हैमडी हो ना? जी सर. यह देखो. ब्यान से देखो इस फोटो को. यह लड़की तुम्हारे आफिस में कभी आई थी? नहीं सर. कामिया नाम है इसका कामिया. कभी शुभांधर के मुझ से नाम सुना है? इसके बारे में बात करते हूंएh सुना है? शुभांकर सर की लाइथ में कोई लड़की नहीती सर. आपके शुभांकर जी इस लड़की के प्यार में पागल थे और उसी वज़ा से अपनी जानगवा बठे और आप कहते हैं कि उनके जिदगी में कोई लड़की थी नहीं अधर सर मैं सर्फ आप को ट्रक के बारे में पता चल गया सा सोडी ट्रांसपोर्ट का है से इसका नंबर है तुम्हारे पास एक तो तीन रख हमेशा तीन आजा भे एक दन पालतू कैसे लगए हो अगाजी आप बहुत जाम लगा था अब अब सोही पे सारा दिन लग जा वो तुम्हारा साथी दार नहीं दिख रहा है अगाजी अगाजी उसकी शाति हो गई वो बीवी को कुमाने लेकर कया है साधी हो गई अर बीवी को घुमाने भी लेके घहए हूँ है अगाजी आप बीवी को ही घुमाने के चीज हो गय कैसी बात करते हैं भ इयाजी आपकी भी षादी होगी बीवी आएगी या मैया, साधी तो होगी, पर मेरा ये मानना है, मेरे घर में बीवी नहीं, मेरे मैया की पहु आवेगी, हाँ ये अमरित निगम जी, मैं एसे भी प्रदिमन सी-ईडी से फोल्ला ओ घिसका फोन है, ये रसाल सुराज से होगे, स्ी-ईडी वा को है, स्ी-ईडी वालोका, पर स्ी-ईडी आपको क्यो फोन कर रहा है, बात करोंगा तो बता चनो गे ना हाँ हाँ सर जी सुरी आपको बखा कर दिखें जरा गौर से मेरी बात सुन लीजिए हाँ सर जी बताइए एक लाल रंग का ट्रक नमबर है UP71A4343 इस टक ने एक आदमे को उड़ा दिया है जान से मारा है बार दिया जी हाँ क्या ये ट्रक आपका है का नमबर बताया नमबर है UP71A4343 UP71A4343 नमबर तो जाना पहते है अरे हाँ सर जी ये तो हमारा ही वो लाल ट्रक है जो अमदावाद से चोरी हो गया था जुलाई 2011 में तो कंप्लेंट वकरा तो फाइल की होगी न तुमने हाँ सर जी तर्च कराई है आ तो एफायर की कॉपी भीजवा देना अभी से खाया तो पताईए ने ने अमरी जी थैंक यु वेरी मच अपने अमारी बहुत मदद की है थेंक यु वेरी मच अजी अजी शीरी वालोना क्या का अजी अजी प्रस बने है हाँ वो ट्रक ने किसी को मार गिरा है, उसी के एफायर को भी मांग रहे है मैं तो कहता हूँ कि इन सी आडी वालों की चक्कर में मत पड़ो, है लेने के देने ना पड़ जाया है एक अन्साम, इस देश से गुनाह को मिटाने का कम सिफ कानून का नही हो वे है हमारा भी कोई फर्स बने है, हाँ सर क्या कह रहा था ये अमरित निगाभ वो ट्रक जुले 2011 में अम्दावाद से चोरी हुआ है और हमें ए फायर फैक्स कर रहे है मतलब सर अच्छा नागरिक है और अच्छा नागरिक तो करता भी होता है कि कानून की मदद करे वाके अच्छा आमी थाए बाते भी बड़ी अजीब तरीके से कर रहा था और उसका बात करने का अंदाज भी कुछ अलगी था मुझे तो लगता है कि जिन जिन लोगों से मिलता होगा बातें करता होगा मिन्टों में उन्हें अपना करता होगा बड़ा दिल्चसप है अब में अगेटिंग बैक तो दे केस सजिन मुझे तो लगता है जान बूचकर उडआया गया है उस ओड़ाया गया है। जान बूचकर उड़ाया है। जरी की मतलब है कि किसी ने ट्राक्त्राइबर को पैसे दी आओ थे शुभांकर को मारने के लिए। वो सकता है सर , पर अपरी that शुभांकर ने अपने ओफिस से जिजिसको फोल किया उसकी लिष्ट है सिर्फ इसमें तो उसने काम्या को एक भी फोल नहीं किया है अगर यह कैसे हो सकता है सिर्फ वही तो मैं भी सोच रहा हूँ यह देखो हो, होटल तृष्ठा से शुभांकर को सबसे ज्याधा पोनाए है होटल तृष्ठा से क्या कहा अपने अटल तृष्ठा हाँ होटल तृष्ठा शुभांकर स्री इस होटल में एक महने तक रोके थे जब तक उनका नका नया घर बन रहा था एक महीन होटी त्रिशा में टह रहे थे सर ये शुभांकर जब अमेरिका में था तो वहाँ पे उसने लाखो डॉलर्स का फ्रॉड किया था बहुत सारे लोग उसके पीछे भी पड़े थे अमेरिका में लाखों डॉलर्स का फ्रॉड करके शुवानकर भाग कर यहां आया आया है खुनियों के दिमाग में भी नही नही तरीक आते हैं आप लोगों को बेवकु बनाने के लिए ज्या मतलब यह कि इस बिंदू की मौत गला गुठने के वजे से नहीं हुए क्या मतलब इसरसी लटकाने का नाटक किya गया ता रॉस bize जब तक इसरसी लटका या जब यह जालड़ी मर चुकिति है तो फिर इसकी मौत एक मिलट о इस बिंदू की मौत कैसे हुई यह हमेई यह कंबर बताएगा इचोटा सा केमरा मैं इसकी मूंँ डालता हूं प्रवसाम यह कांज जेसा कुछ है ना? आपी जीत यह कांज ही है बस इसे कुछ ऐसी चीज खिलाई या पिलाए गई है जिसमें कांज का पाउडर मिक्स था जैसे ही वो कांज का पाउडर इसके मुझ से इसके गले में पहुचा कांज के छोटे-छोटे कणों ने इसके ट्रैकिया और इसके फूड़ पाइप को काट कर तैस-टैस कर डाला और उसी से इस बिचारी की मौथ हो गई इतनी बेरहमी से कोई कैसे मार सकता है किसी को और इसपर वी खोनी रूकाने बस इतनी बेरहमी से इसका फून करने के बाद उसने इसकी लाष relationship benा बने ही। संज भी अर्걸 शुभांगर विंदू को मारना चाहता था तो इतनी बड़ी प्लाइनिंग करने की जरूरती क्या थी अट्टा गट्टा था कैसे भीमार सकता था बिंदु को और फिर जब इसकी मौत वैसे होई चुकी थी तो फिर इसे पंखे से लटकाने की क्या जुरत थी लाश को लटकाना असान काम तो है निसार मुझे तो लगता है क करदे शुभांकर ने खून किया जू हम यह आप क्या कह रहे है तारिका जी आप ने टूबरे केस्का हुलिया है जी टोंडल दीया जुए है यह त्युए अपैका स немे पे दोस्तेव के निशान मिले laundering है नहीं सर इस पर सिर के उब्लों के निशान ना तो इस बिंदू की बाडी पर है और ना ही विन धमकी वाले चिठ्थियों उपर है सिर्फ कामी और उसके दोस्तों के निशान है कमाले सर ये शुभांकर वो चिठ्थिया भी गलफ्स पन की लिखता था था क्या प्रेड़ी अगर शुभांकर ने व जैसार इन्सेक्टिसाइट्स मिले. परांकन तो पूल में से हाते हैं और इन्सेक्टिसाइड ज़ादा तर इसी जगे पर इस्तिमाल किया जाते हैं जह पर बहुत सारे पीडपौने ओते इं मतलब चिट्थिया अशे यह पर लिखी गई है जहां पर हर्याली है, खेत खलियान है, फूल भी है मगर सर इस शुभांकर का बिजनिस तो फैनेंस का था पीड़ पोदे से उसका क्या लेना देना अब जीत कही ऐसा तो नहीं कि कोई शुभांकर को फसा रहा है उस तरिशा होटल में जाकर पूछ ताच करो जहां पर शुभांकर ठहरा था यह उनकी तरफदारी कर रहा है यह है वो लड़की इसे सुभांकर मारना चाहता था जानते हैं से यह तो मशूर मोडल काम्या कुमार है ना ठीक पैचाना यह लड़की कभी यहाँ थी शुभांकर से भिलने के लिए नहीं सर्ट यह उनका सामान तो बिखला रहता था पर इस लड़की की फोटो मैंने कभी उनके सामान में नहीं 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 थी पर इस लड़की की फोटो मैंने कभी उनके सामान में नहीं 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 करो है शायद शुभांकर ने शुभांकर ने इस लड़की को कॉल किया हू उन्होंने होटल से तो कभी किसी को कॉल किया ही नहीं अपने कमरे से से स्फ रिसेप्शन पे कॉल करते थे वो भी चाय को मंगाने के लिए ये शुभांकर की दिंजरया क्या थी? मेरा मतलब है डेली रूटीन ये शुभांकर होटल से बाहर कभ जाता था या होटल के अंदर का बाता था कुछ मालोग है वो कभी होटल से बाहर जाते ही नहीं थे क्या? शुभांकर चोबीस गंटे होटल मी जिपका रहता था जी हां वो अपने कमरे में होते थे या फिर होटल के लॉबी में या फिर कॉफी शॉप्ट में शुभांकर पूरे देन होटल में करता क्या था? स्केच बनाते दे किस चीज का स्केच? असली चीजों का हमारे होटल के वी कही सारे स्केच बनाये हो लोने हम उसकेच देख सकते हैं? वहां पिछे दिवार पे लगे हुए सारे सकेच में शुभांकर यहांसेVIST अगर सर, यह सारे सकेच बनाईं कियो होंगे? मैं भी वही सोचना हूँ यह दू स्केच तो इस होटल ळधा है यह गारण उला स्केच इस होटल गा नहीं है साही का आपने इस तरह का गारण हमारे होटल पे कही नहीं है तो फिर यह कौन सी जगह है जिसका स्केच शुबांकर ने बनाया है? जोड़! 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 इतनी देर से घंटी बजा रहे हैं, सोरा था क्या? नहीं साब, मगर आप लोग है कौन? अम लोग CID से हैं, यह शुबांकर का गर है ना? आप साब शुबांकर के खून का इन्विस्टिकेशन करने हैं यह यह लोग शुबांकर जाब का खून हो गया? हाँ, खून हो गया उनका अभी जीट, आद है? यह देखो तो कामया के पूरी कुंडली निकाल कर रखे है साथ जनवरी अठारा जनवरी साथ फरवरी, नौ फरवरी तो यह शुबांकर कामया की जासुसी कर रहा था यह कहां जाती है, क्या करती है कितने बजे घर से निकलती है पूरी जानकारी खट्टिकर रखी है क्या यह सब? मुझे नहीं पुदाजा तुम कर में रहते हो क्या? यहीं नहीं नहीं तो साब क्या करना था शुबांकर यह सब? कामया की फोटो की फूजा करते थे तुम दोनों मैं तो नौगरू साब घर में मालिक कुछ भी करें मैं कैसे पूछ सकता हूं मतलब तुमें जरा भी अंदाजा नहीं था कि शुबांकर इस लड़की को मारना चाहता था साब किसी को क्या मारेंगे वो तो खुदी डरे-डरे से रहते थे यह लोग इनके शुबांकर साब डरे-डरे से रहते थे अरे भई उनको की बात का डर था यह तो पता नहीं मगर मानों के कोई पीछे पड़ा हुआ था पीछे तो शुबांकर कर रहा था ना कामया का अच्छा यह यह लड़की यहां शुबांकर को मिलने आती थी? साब मैंने तो इले से निया फोटो में देखा था चलो घर की तलाशी लेते देखते क्या शुबागी रख़ा आप लोग घर की तलाशी ले रहें साब चुप चाप खड़े रहो वहीं पे सुनुआ, वमारे पास इस ड्राव की चापी है? नहीं, साब क्या हुआ है? तो मैं ताला लगा हुआ है शायद अंदर कोई जरूरी चीज हमें जरूरी चीज? अब ताले ताले पे लिखा है फ्रेडी का नाम तो रख, एक सेकेड जरूरी चीज? फाइल? सर, आपकेड़े? सर, यह फाइल मिली है, सर ड्रावर में चुपाके रखी थी ऐसी क्या चीज, इस फाइल में जो शुबांकरने चुपाके रखी थी? ओ, अब जी चिठ्थी चिठ्थियों के हिसाब से तो कामिया शुबांकर को मारना चाहती थी अगर शुबांकर ने कामिया को नहीं मारा तो वो उसे मार देगी उसे उन लोगों ने बेजाया है जिनके साथ शुबांकर ने फ्रॉट किया था न्यूजर्सी अमेरिका ने मगर सर, कामिया तो एक मशूर मॉडल है वो भला सुपारी लेके किसी का खुन क्या करेगी अगर ये कामिया सच में शुबांकर को मारना चाहती थी तो फिर ये शुबांकर पोलीस के पास क्यों ने गया क्योंकि शुबांकर ने न्यूजर्सी में फ्रॉट किया था अगर वो हमारे पास आता तो इसकी पोल खुल जाते है अब जाके थोड़ी सी धुन धटने लगी है केस से वो ऐसे होगा ये जो भी कोई कामिया की जान के पीछे पढ़ाया उसने प्लैनिंग करके शुबांकर को चिट्टिया लेकी की कामिया उसके जान के पीछे पढ़ी है और शुबांकर ने अपने आपको बचाने के लिए कामिया की जान लेने की कोशिश की अगर सर कामिया तो एकदम सीधी साधी लड़की है शुबांकर को दस बार सोचना चाहिए था वो बला उसे क्यों मारेगी भी तो मुझे तो लगता है कि ये जो भी कुई है इन दोनों के पीछे पड़ा हुआ वो इन दोनों के बारे में जरूर सब कुछ जानता है अच्छी तरह से जानता है यहां तक कि शुबांकर ने अमेरिका में फ्रॉड किया है पैसो का और यहां भाग कराया है मुझे तो लगता है ये जो भी है जरूर इन दोनों के साथ उसकी दुश्मनी है मतलब सक हुनी एक तीर से दो शिकार करना चाहता था एक्जाटली उसने शुबांकर का शिकार तो कर लिया बची है कामिया कामिया को किसी भी हालत में हमें बचाना चाहिए सर सर मैं है हैंड राइटिंग एक्सपर्ट से मिल के आ रहा हूं सर उनका कहना है कि इन में से कोई भी चिटी शुबांकर ने लिखे है सर अच्छा तो इसका मतलब है ये चिट्टियां उसी आदमी ने लिखी है जो इन दोनों की जान के पीछे पड़ा है काम करते है गार्डन कर सकेश देखते हैं इस होटिल तरिशा के मैंजर ने बताया था कि ये उनके होटिल का गार्डन नहीं है ये नरसरी जैसे कुछ लग रहा है लेकिन इसमें ये लड़की पौदों पर स्प्रे मार रही है है कहा की जगे सर चिट्टियों के ऊपर से हमें फूल से निकला हुआ पोनन और वो किड़े मारने की दवा भी मिली थी ना कई हैसा तो नहीं कि ये वो ही है जो शुबांकर को मारना चाहती थी हो सकता है मगर ये है कहा का स्केच यहां कुछ लिखा है लगते कोई जगे का नाम जैसे कुछ लग रहा है चेल्जी स्क्वेर रोड चेल्जी स्क्वेर रोड ये कहां पर हो सकती है जगे इस नाम का रोड मैंने तो कभी नहीं सुना वे इंटरनेट पर चेक करो देखो यह चल्जी स्क्वेर रोड है कहां पर यह सर्फ तो यह देखिए तुनिया में चल्जी स्क्वेर नाम के सिफ तीन रोड एक ब्राजील में एक टोरॉंटो कैनेड़ में और न्यूजर्सी अमेरिका न्यूजर्सी अमेरिका में चल्जी स्क्वेर रोड तो यह दो पर आई होगी काम करो शेहर में जितनी भी नर्सरीज है सब में जाकर के पूश्टाच करो और देखो कुछ पता चलता है क्या इसकीज में मैं आपके यहां पर कोई है इस नर्सरी में एनराई लड़की आई है एनराई था ओड़त को आसवास देखा है नहीं सुछ के बताई है यह अचली यह खूं का मामला है यहां से फूल बगरा लेके गई हो नहीं ऐसी कोई नहीं थी कुछ पता चला उस तरफ तो कुछ भी पता नहीं चला तर इस तरफ ही कुछ नहीं है उदर आगे एक नर्सरी है और आखरी नर्सरी बची दखते है उस वारत के बारे में बता चलता है क्या स्कीज में आपको तोड़ी तकलीफ देनी ती हम लोग CID से हम एक ऐसी औरोत को ढूंड रहे है जो बाहर से आई है बाहर से मतलब बाहर के देश से है जिहां एनराई इंडिया की है लेकिन बाहर रहकर आई है सार ऐसा कोई नराई काम पे नहीं है सार परहां एक नराई और जिन्होंने दो महँने पले है नरसरी कर दिए सार बाहर अठीज जिल्टे आई है साइड अम्रीका सार क्या या नाम है नीव यॉयॉक नहीं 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 वो नू यू अने फुटर जैसे कुछ होता है वा अच्छा नियू जूर्सई पाइश्य जी वै शरी नियु जूछ पूरा यकीन है जी जाँ मॉ immersion, यह है वो लगता है बिजलीभाई आये, 느ущुए अरे साफ़ आप लोग मुझे तो लग Mengर बिजलीभाई आये बिजलीभाई तो नहीं और तुफान जरूरतया है टुफान? जहां पुफान जब जब कहा है वो तो घर पर नहीं है कहा गे यह वो? पता नहीं, साहब. सर, अंदर कोई नहीं है, सर. ठीक, घर के अच्छी तरसे तलाशी लो. साहब, आपलोग घर की तलाशी ना ले. मेम साहब आएंगी, तो डाटेंगी मुझे. मेम साहब वापस आएंगी, तो डाटेंगी ना? मैं कोई समझाएं नहीं, साहब. बावच्याल समझाओगे. यह क्या है? साहब. एदेगे, साहब? आप समझ में आगे, यह मेम साहब कहाँ गी है? आप दोनों को बहुत-बहुत मुबारक हो. क्यों, अकील साहब? काम तो हो गया ना? I mean, पेपर्स तो रेड़ी है ना? मैंने यह पेपर्स देख ली हैं. आज से आप दोनों माला माल होचकी हो. अब पाड़ी वाड़ी तो बनती है. यह लीजिए. फिंटास्टिक. मैं इन पेपर्स पेश साइन करतेती हूँ. उत्तराजी. C.I.D. काम्याद तो? आप लोग यहां? देगा, सचे. हमें देखकर इन लोगं को खुशी नहीं होते. उदावस जाते हैं यह लोग. यह देखके पर दिल बाइज जाता है. चलो यहां से. ऐसे माहल में कामने कर से. नहीं सद्वाइज से. चोटी-बात को दिल नहीं लगाते, सर. वैसे हम लोग उनसे बात करेंगे तो यह लोग खुश हो जाएंगे. समझ जाएंगे. मगर सर, आप लोग यहां आये क्यो हैं? देखा, देखा तुमने. हम आरे यहांने से 50 सवाल खड़े हो जाते हैं. मैं तो आपकारे, सर. प्लीज, प्लीज, मैं बात करता हूँ. वैसे काम्याची आप इस सवाल मत बुचिए. मगर सर, वो… देखिए, हम लोग यहां शुभांकर के खुणी का नाम बताने आएं. शुभांकर का खुणी? पर शुभांकर तो खुदे खुणी था. नहीं, शुभांकर खुणी नहीं था. अकर सर, शुभांकर ने तो खुण किया था, मेरी नौकरा ने बिंदु का. तुमने उसे मजबूर किया खुण करने पे. मैंने? मैंने क्या किया है? मैंने तो… कबरदार! यह जो जहां पे है वही खड़ा रहेगा तो हमें यह से जाने दो पर नहीं सब को गोली मार दूगी यह ड्रामा बंद करो बंद कर अपनी यह लक्षर बाजी में आखरी बार कह रही हूं हमें जाने दो यह खिलो लेक्चर तो अब मैं तुझे दूगी और ऐसा लेक्चर तो जिन्दगी भर नहीं भूलेगी वोलो इक्या ड्रामा चला रखा है शुभांकर मेरा पती था अब निगली असली बात पेट में से वैसे बात हमें पहले से मालुक थी पात साल पेले हम तोनों का डेवोस हो किया था तुम्हारे सासुर जी अपने वसीयत में लिखके चलेगे के शुभांकर और तुम साथ मे रहो या ना रहो शुभांकर की मौत के बाद सारी जाइदा तुम्हारी हो जाएगी और इस प्लैन में मेरे कामया को भी चामिल कर लिया हाँ उत्तरा ने शुभांकर को चिथी बेजी कि मैं उसकी जान लेना चाहती हूँ और फिर वो चिथी पढ़ गे शुभांकर बेचार की कामिल से बचने का एक ही तरीका था कि वो खुद कामया को मार दे यूंकि वो सीयडी के पास तो आनी सकता था कानून के निगाहों में वो भी यह गुनेगार था हमने सचा कि आप लोग उसे मार देंगे या तो अतमरक्षा की बाहर ने मार दोगी और अगर वो फिर भी न लेकिन कामिया तुम्हारी ऐसी क्या मजबूरी थी जो इस गुना में तुम्हे अपने हाथ काले करने पड़े पुद्वार ने मुझसे कहा था कि ये मुझे प्रॉपर्टी में से अधा हिस्सा देगी और पैसो के लालच में तुम्हारा जमीर मर गया और तुमने दो दो खू अझाल खूब आप आप ये जोग्स प्रॉपर्टी में तुमने तुमने खूब और आपाग तुमने